हाला एवरिवन राधी राधी कैसे हो आप सब लोग स्वागत्य आप सब लोग का एंब व्लोगर समन में तो आज हम दीदी के साथ जा रहे हैं मार्केट तो देख लीजे हम लोग जा रहे हैं मार्केट क्योंकि दीदी को खरीदना था च्वाटर से कुछ गहने तो हम लोग टम-टम में बैठ के जा रहे हैं आपस में बाते भी करते चल रहे हैं और यह हमारी घर के टम-टम है क्योंकि हमारे जो कावड़े वह से करीबहीillar किलो या फिर चार किलो मीटर दूर मार्केट भरता है हम लोग की मार्केट वहीं होती है कुछ भी सामान की चरूत पड़ती ही तो हमको वहां पे लेने के लिए जाना पड़ता है तो ये देख लीचे ये है पायल और दिदी को लेनी थी थोड़ी भारी वाली पायल यानि कि जो पाजेव होती है न उसमें से उनको लेना था और उनके पास जो साधी की पाजेवती वो तूट गई थी उनकी कुछ अलग डिजाएंट की पाजेवती जिसके कारण वो जगा ज जगे से खुल गई थी तो दिदी ने कहा कि उनकी पायल को देखर हम कुछ वजंदार सी पायल ले लेंगे तो बहुत चांदी महंगी हो गई है पहले तो 200 की एक तोला आती थी फिर 400 हो गई पर 500 अब 600 हो गई है तो मैंने भी अपने लिए पायल लेकर आई हूँ चांदी की बहुत बजंदार अच्छी नई डिजाइन में तो वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसी डिजाइन मैंने खरी दिया क्योंकि अकर किसी के साधी में जाते हैं तो कम से कम सोने की चीज इतनी जादा ना हो तो चल जाता है अगर चांदी की चीज तो होनी चाहिए तो दिदी ने कम से कम बहुत जादा पायले देखी तो पैरों पे मैंने दिदी से बोला कि पैरों पे लगा के देखो तब समझ में आएगा कि कौन सी पायल जादा अच्छी लग रही है तो एक डिजाइन ये था और भी थी और फिर हम आ गए घर पर तो दिदी जा रही थी गर पर ये देख लीजी चीजा ची लेने के लिए आये तो आप वो जा रहे हैं यही हमारा गाओ है और ये रोड है गाओ की जो की अमेन रोड से बहुत अंदर है ये हमारा गाओ ये ताल है बगल में तो एक मंदिर है हमारे यह संकर जी का तो देदी वहाँ पर प्रशाद के लिए जा रही हैं कहते हैं कि अच्छा रहता है कि हमारे जो देवी देवता होते हैं जो पुर्खों के जो मंदिर होते हैं उन पर हम कभी कभी आते हैं तो परसाथ चड़ाते हैं मैं भी चड़ाती हूँ यहां पर जब मैं यहां से सूरत जाती हूँ न तो मैं भी चड़ा क तो दीदी भी चड़ा के जा रही है अपने घर तो चलिए देखा देते हैं आप लोगों को हमारा थोड़ा सा गाउं तो सब लोग जैसे मैं आती हूँ ना सूरत के लिए तभी भी सब लोग मुझे छोड़ने के लिए जाते हैं मैं रोड पे जहां पर बस रुखती है अभी तो दीदी जीजा जी अपनी बाय के लिए के आये थे तो वो अंदर गाउं तक मतलब घर तक आये इसलिए यही तक छोड़ दिया था वरना हम मैं रोड तक सब को छोड़ने के लिए जाते हैं कोई भी जाय तो मेरे साथ तो सब लोग आते तो यह हमारा ताल है यह देख लि तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना तो इस तरीके से मुझे घूंगट करके रहना पड़ता है यह देख लिए मैं हूँ तो सब लोग यहां पर बाते कर रहे हैं और फिर दीदी चाहा रही है तो दीदी को करते हैं बाय और फिर हम चलते हैं तो यह देख लिए फ्रेंड इतनी घूंगट करके मुझे रहना पड़ता है तो यही है गाओं की सच्चा है अगर कोई कहता है कि घूंगट नहीं करना पड़ता है तो मुझे तो अमेसा से ऐसे ही घूंगट करना पड़ता है जब कभी भी मैं गाओं से मतलब घर से बाहार निकलते हूं तो इसी तरीके से मुझे घूंगट करके रहना पड़ता है यह देख लिए हमारे घर थोड़ा आगे चलके जो आपको टम-टम या रखकी देख रही हो वो हमारा घर है और यह बाकी के लोगों का घर है और यह मेरे हस्पन चल रहे हैं और तो चली चलते हैं घर और फिर मिलते हैं आप लोगों से अभी घर का बहुत सारा काम बाग की है क्योंकि दीदी जा रही थी तो हमने उनके लिए जल्दी जल्दी खाना बना दिया था और उसके बाद कपड़े सूखने के लिए और अब मैं आयू कपड़े उठाने के लिए तो सारी कपड़े बह कि चलती हूं घर पे फिरनको करूंगी घरी करके वस लग रख दूंगी अलमारी में कपड़े भी बहुत मुश्किल से सूख रहे हैं इस समय क्योंकि अभी दो दिन से तो ऐसी बारिस बारिस चैसा मौसम हो रहा है बिल्कुल भी धूप निकलती नहीं है पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता बिना थूप का सच बतारियों अपने लिए तो इस समय एक हाउस वाइफ होती है कहते को उसको अपने लिए समय नहीं रहता सही बात है ये मुझे थोड़ा सा भी समय नहीं मिलता कि मैं अच्छे से वीडियो एडिट करके आप लोग के साथ शेयर कर शकूं तो चलती हूँ कपड़े में जितने वीते सारे उठा लियें आप चलते हैं नीचे अपने घर और कमरे में और वहां पे करेंगे सारे कपड़े को घरी और फिर तब तक साम का समय हो जाता है खानाना मनाने का सच बतारियों मुझे मेरे लिए दो मिनिट का समय नहीं मिल पाता है क्योंकि सुबह से सारा काम करती करते ठक जाती है तो जादा नहीं तो आदे घंटा तो नीद लगी जाती है आदे घंटा तो मुझे आराम चाहिए ही होता है तो बहुत जादा परिशान हो जाती हूँ काम करती करती है तो मुझे नीद आ जाती है तो फिर मैं एक घंटे के करीबन पांच बज़ रहे होंगे लेकिन फिर भी मौसम ऐसा हो रहा है जैसे साथ बज़ रहे होंगे तो जितने भी कपड़े हैं इनको फटाफट से मैं घरी कर देती हूँ और आज मेरी पती ने भोला था कि आज तुम बनाना चटनी वो भी सिल्वेट्टी से मैंने का ठीक ह अगर सिल्वेट्टी की चटनी का ठेस्ट बहुत जादा अच्छा आता है जो कि मिक्सी से नहीं आता तो यहां पर सिल्वेट्टा है तो मैं उस पे चल देती हूँ पहले तो कट कर लेती हूँ मैं हारा वाला लहसुन हारा वाला लहसुन का ठेस्ट बहुत जादा अच्छा आता है चटनी में तो हरे वाले ले लिया है मैंने कुछ धनिया है और तमाटर है हरी मिर्ची हो और नमक और उसमें डालेंगे चोड़ा सा जीरा जिससे की बहुत अच्छा टेश्ट आएगा तो सारे चीजों को मैं पहले से अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ छोटे चोटे तमाटर को और मिर्ची को धनिया को लहसुन को सब चीज को मैं इस तरीके से ही पीसती हूँ चाहे वो प्याग मतलब मसाला हो सबजी के लिए या फिर चटनी हो आप लोग इस तरीके से ट्राइ कीजेगा तो मसाला चल्दी पिस जाता है या फिर चटनी चल्दी पिस जाती ह तो मुझे भी बहुत जादा पसंद है सिल्वट्टी की चटनी किस किस को पसंद है जरूर मुझे बताना कमेंट बॉक्स में तो चली फटाफट से मैं कट कर लेती हूँ और फिर चलते हैं हमारी सिल्वट्टा रखा है वहाँ पर हम बनाएंगे सिल्वट्टे पर चटनी तो ये देख लीजे ये आच चुके हैं मैं टमाटर यहीं पर कट करूँगी तो क्या करती हूँ मैं चपल पहल लेती हूँ जिससे की अच्छे थोड़ा उंच्या हो जाएगा बैठने के लिए और अच्छे से मसाला पीस पाएंगे तो ये देख लीजे मिर्ची को मैंने कट नहीं किया आप यहीं पर कट करूँगी तो एक काम करते हैं इनको धो लेते हैं थोड़ा सा मिर्ची को यहाँ पर रख लेते हो पहले हम थोड़ा थोड़ा सा खड़ा नमक डालेंगे खड़ा नमक से क्या होता है कि चटनी जल्दी पिस जाती है मसाला जल्दी पिस जाता है ठीक है तो पहले मिर्ची को पीसेंगे थोड़ा सा नमक डालके थोड़ा सा नमक हम भाद में डालेंगे टमाटर पीसते समय क्योंकि टमाटरों को पीसने में बहुत ज़्यादा महरत भी लगती है बहुत ज़्यादा समय भी लगता है तो आप लोग बताना आप लोग को गाउ करने के सोच रही थी लेकिन जब टाइम दोगा तब क्योंकि आफ्ट peux कामों में ihtी सारा समय निकल जाता है तो मैं घर को कमरा को भी अच्छे से Magic कर अपने एसाब से क्योंकि अगर अगर हमको यहीं रहना है तो अपने इसाब से रहो है ना तो चलिए फटा-फटसे में चटनी पीश लेती हूं पहले और फिर चटनी को चूंकेंगे जीरे के साथ थोड़ा सा तेल डालें के लिए कडाइए में उसमें तोड़ा जीरा और फि तो अब हम इसको भी पीशेंगे अच्छे से और उसके बाद हम पीशेंगे लाश्ण में टमाटर तो जो नमक बच्चा है वो हम भात में डालेंगे जिससे की टमाटर को भी पीशने में दिक्कत ना आए और जल्दी पीश जाए तो आप लोग बताईए का आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगता है कि नहीं अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर कर दिया करो तो हम टमाटर को भी छोटे छोटे स्लाइस में कट कर लेते जिस्से कि यह जल्दी पिष जाएं तो चलिए टमाटर और चटनी पिषने के बाद बनाती हो रोटी और सुबै की जो दाल रखी हुई थी वो भी अभी रखी हुई है तो उसका भी मुझे अभी बनाने है मंगोडे तो सुबै की जो दाल बच गई थी मंगोडे की वो मैंने रख दी थी फ्रीज में क्योंकि अगर हम इसको बाहल रखते तो यह पानी पानी छोड़ जाती इसमें नमक जब हम डाल देते हैं तो दाल पानी पानी छोड़ देती और बहुत ज़्यादा पतली हो जाती तो बिलक लग लग रही थी उन्होंने ही चटनी पिसवाई थी अपनी मन से बोड़ रहते हैं आज मुझे चटनी रोटी खाना है मैंने का चलो ठीक है क्योंकि जब हम सहर में रहते हैं तो यह सारी चीज लगवा घम खाना चोड़ी देते हैं तो इसका टेष्ट जब मुह को याद आ लाता है तो हमें फिर और इस समय में गाओं में भी थी तो गाओं की चीज़े गाओं में खाने और बनाने का जो ठेष्ट है ना तो बहुत अच्छा है लगता है तो यह देख लीजे चली हम पटाफट से सेख लेते हैं मुगवड़े और फिर काना लेके चलते हैं पती दे तो आज चलनाने लगेंगे क्योंकि बहुत जादा समय हो गया है पहले तो मुझे चट्नी पीजने में बहुत जादा समय लग गया और फिर रोटी बनाई रोटी के बाद आप मैंने सोचा कि चलो मंगोडे बना देते हैं बात में जिससे की गर्मा गरम बने रहेंगे तो ये देख लीजिए चलिए बना लेते हैं फटा फट सी मंगोड़े और फिर चलते हैं खाना खाने के लिएकर आज बहुत जादा करम हो रहें क्योंकि उनको बहुत जादा घूक लग रहें इसलिए तो चली तो ये रखी हुए थे मतर पनीर के सुबै60 सबजी और खाना खाने के लिए तो मैंने उनको बोला खाना बन चुका तो आप आजाए तो आगया फटावर से कि उनकी उनको भूग लग रहे थी बहुत तेज आप लोग भी आजाए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दिने श्यार जरूर कर दिने वैसी तरीके से आप लो